गुदी इनिंग बच्चो वेलकम अगें टू करियर एंड कॉंपेटिशन इंग्लिश विद मैंग से और आज हम फिर वकैबलरी का डेली डोज जो लेते हम आगे बढ़ेंगे हम इसके साथ हमारे जो इससे पहले हम क्लास शुरू करें मैं फिर से बता दू हमारी इंग्लिश क क्लासे शुरू हो गई है और जो बैच शुरू है भी उसका पहला चैप्टर चल रहा है फिर से हम अगले हफते 25 तारिक से हम डेमो क्लासे फिर शुरू कर रहे हैं उसका बैच फिर से शुरू होगा तीन बज़े से साड़े चार बज़े तक तो जो बच्चे इंट्रेस्ट एंगलिश देमो लेने में वह आएं मुखरी नगर के ब्रांच पर और देमो ले सकते हैं ॐ फिर न के टाइमिंग्स सुब़ है अब तीन बज़े से साड़े चार बज़े तक है दो टाइम है किसी भी टाइम है आप आए अगर आप 11 से साड़े बारे का भी डेमो लेना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं हमारे पास career and competition में हम आपको पूरा पूरी guidance देंगे और हम लोग नया बैच शुरू करेंगे उसके साथ हम preposition जोड के देखते हैं कि क्या क्या meaning निकलता है और fall के साथ भी हम preposition जोड के देखते हैं क्या क्या meaning निकलता है एक आध example भी लेंगे ओके आगे समझते हैं ठीक तो पहला है drop in drop in का मतलब क्या है एक casual visit करना है न कोई proper plan नहीं बस ऐसी चलो मिल के आते हैं तो जब भी कोई किसी के घर आप जाते है ऐसी मिलने के लिए तो उसको कहते है drop in मैं अपने friend के हाँ drop in कर गया थोड़ी ज़िए के लिए या मेरा friend मेरे हाँ drop in कर गया देखे क्या लिखा है whenever I get time I will drop in at your place to meet your father तो drop in का मतलब एक casual visit करना एक informal visit करना एक अनौपचारिक मुलाकात करना ठीक है न तो अनौपचारिक मुलाकात के लिए हम drop in word use करते हैं ठीक अब हम आते हैं next word next जो phrasal verb है हमारा drop off drop off drop off में हम जो use जो meaning है इसका to decrease in number संख्या में कम होना decrease मतलब घटना तो जब संख्या घटती है तो वो drop off कहलाता है ठीक है न drop off हम तब use करेंगे इस phrasal verb का इस्तमाल हम तब करेंगे जब संख्या घटती है किसी चीज़ की ठीक है न ओके तो it has suddenly become cold देखिए अचानक से सर्दी बढ़ गई है अचानक से सर्दिया बढ़ गई है and the number of people coming for an early morning walk has dropped off देखिए सर्दिया जब बढ़ती है न तो सुबह सुबह जो morning walk के लिए जाते हैं गर्मियों में वो धीरे धीरे घटने लगते हैं उनकी संख्या धीरे धीरे कम होने लगती है ठीक है न तो जैसे जैसे किसी भी चीज की संख्या घटने लगे आप समझ जाईए देखिए आज कल जो हम तितलिया देखते हैं या गौरेया देखते हैं उनकी संख्या भी घट रही है है न जो birds जो migratory birds बाहर से आते हैं रशिया से आते हैं उनकी भी संख्या घट रही है धीरे धीरे तो their number is dropping off drop off का मतलब संख्या में कम होना या संख्या का कम होना ठीक है तो drop off याद रखिएगा इन ये जितने भी हम phrasal verbs कर रहे हैं इनकी बहुत importance है आपके examination में चाहे हो SSC का हो bank का हो NDA में हो CDS में हो किसी भी तरह के exam में sorry in phrasal verbs का बहुत importance होता है ठीक है ओके तो आईए हम लोग next देखते हैं next है drop out drop out का मतलब है कोई काम आप करने जा रहे थे लेकिन उससे उसको करने से पहले उससे बहार आ गया मतलब अभ आप वो काम नहीं करने वाले है to not do something planned earlier जिस काम को आपने पहले plan किया था अब आप वो काम नहीं कर रहे हैं या नहीं करने वाले हैं तो drop out का मतलब कोई चीज कोई plan किया आपने अब अचानक आपका mood बदल गया और आप उसमें हिस्सा नहीं लेंगे तो उसको कहते हैं मैं उस चीज से drop out कर गया हूँ यानि कि उस चीज से बाहर आ गया हूँ as the half marathon progressed जैसे जैसे half marathon यू नो marathon होते हैं बहुत सारे बहुत तरह के marathon होते हैं तो marathon जो होता है जिन बच्चों वो नहीं पता है उनको मैं बता दू फुल marathon 42 km का होता है और half marathon 21 km का होता है तो जैसे जैसे half marathon आगे बढ़ा वैसे वैसे कुछ लोग उससे बाहर होते चले गए यानि कि उन्होंने जो plan किया था कि half marathon पूरा करेंगे वो नहीं कर पाए वो कौन है देखते है as the half marathon progressed many children and old people dropped out ठीक है यानि कि कुछ बच्चे बहुत सारे बच्चे और बहुत सारे बुजुर्ग उससे बाहर हो गया उन्होंने जो plan किया था पूरा करने का वो जैसे आप दोस्तों के साथ cinema देखने वाले हैं ठीक है जाने वाले हैं cinema देखने और अचानक कुछ आपका mood बजल गया कोई काम आ गया और आप उस plan से drop out कर जाते हैं बाहर आ जाते हैं ठीक है न वो plan आप पूरा नहीं कर पाते हैं तो उसको कहते हैं drop out आप अपने दोस्तों को बलते हैं यार मैं drop out कर रहा हूँ मैं नहीं जाओंगा movie देखने तो that is dropping out ओके तो ये तीन words हमने क्या क्या पढ़ा पहला था drop in drop in में आप किसी से casual एकदम अनौपचारिक मुलाकात के लिए जाते हैं दूसरा है drop off यानि कि संख्या में घटना संख्या का कम होना और तीसरा है drop out यानि कि कोई चीज जो आपने plan किया था वो आप नहीं कर रहे हैं तो उसको कहते हैं drop out ठीक अब हम आते हैं अगले word पे अगले phrasal word पे जो fall से शुरू होता है मैंने कहा था drop और fall दोनों हम लोग ले चलेंगे तो पहला है fall back on, fall back on का मतलब क्या है fall back on का मतलब to make use of an emergency मान लीजिए कोई emergency आ जाती है अः हर किसी के जीवन में कोई ने कोई emergency आती है तो जब आपके जीवन में कोई emergency आती है तो आप किसकी तरफ देखते है help के लिए या आप मदद के लिए सबसे पहले किसकी तरफ मुरते हैं या जिसकी मदद लेते हैं उसके लिए हम यूज करते हैं falling back on है ना जैसे आम तोर पे हर के जीवन में क्या होता है कि अगर कोई emergency आती है तो अपने parents की तरफ मदद के लिए हाथ बढ़ाते हैं तो इसी presentance बनाया है if I lose this job अगर मेरी ये job चली गई I will have to fall back on my parents support parents support parents के support पर मुझे दुबारा जाना पड़ेगा है ना तो emergency के स्थिती में आप जब दुबारा मुड के किसी के पास जाते हैं तो उसको हम fall back on कहते हैं fall back on मतलब emergency की हालत में जिसकी तरफ मदद के लिए वापिस जाना मुड कर जाना ठीक है ना एक चीज़े हां पर मैं दिखाना चाहूंगा parents word में यह जो apostrophe s लगा हुआ है apostrophe s ध्यान दीजिए यहां पर जो apostrophe s लगा हुआ है वो s के बाद लगा हुआ apostrophe ठीक है ना क्यों ऐसा लगा हुआ है क्योंकि parents plural है और plural में हम s पहने लिखते हैं और उसके बाद apostrophe लगाते हैं अगर वही singular होता parent होता सिर्फ parent होता और उसका apostrophe लगाना होता तो हम ऐसे लगाते हैं अगर singular होता लेकिन चुकि यह plural है इसलिए apostrophe s के बाद आता है ठीक है ना जैसे boy है ठीक है boys football अगर बहुत सारे बच्चों का बहुत सारे लड़कों का football है plural में है यह तो boys football ऐसे लिखेंगे और अगर एक लड़के का एक लड़के का football है तो हम ऐसे लिखेंगे ठीक है boys football singular में हम apostrophe पहले लगाते हैं इस बाद में लगाते हैं plural में हम इस पहले लगाते हैं अपोस्ट्रोफी बाद में लगाते हैं, ठीक है, तो ये हमने एक्स्ट्रा आपको बता दिया, अब हम आते हैं, fall back on, to make use of in an emergency, एक किसी emergency में मदद लेना या उसका प्रयोग करना, ठीक है ना, अब हम आते हैं, fall off, fall off के दो meaning है, पहला, to withdraw, to withdraw मतलब पीछे हटना, पीछे हटना, ठीक है, पहला meaning, इसका sentence देख लेते हैं, friends fall off in adversity, adversity का मतलब होता है, बुरा दिन, जब भी किसी के बुरे दिन आते हैं, तो कुछ दोस्त ऐसे होते हैं, जो हमेशा, पीछे एड़ जाते हैं, मदद के लिए आगे नहीं बढ़ते हैं, सिर्फ जो सचे दोस्त होते हैं, वही आपकी मदद करते हैं, ठीक है ना, तो वैस drop off मतलब कम हो जाना, गिर जाना, गिरना मतलब गिंती में, in numbers, to drop off in numbers, ठीक है, उसमें हम यूज करते हैं, fall off का, जैसे देखिए, sales have been falling off recently, कोरोना के बाद अगर हम देखें, तो कई businesses के sales जो है, एकदम नीचे की तरफ गिर गये हैं, है ना, कम हो गये हैं, इसलिए sentence मनाया गय कि sales have been falling off recently, sales जो है, आज कल के दिनों में घटते चले जा रहे हैं, ठीक है ना, तो fall off का मतलब संख्या में कम होना, ठीक है ना, संख्या में गिरना, especially numbers की बात हो रही है, ठीक है, तो fall off का मतलब दो meaning, एक पीछे है जाना, और दूसरा संख्या में कम होना, ठीक है, फिर आते ह fall out, fall out का meaning जगरा करना, या बहस करना, to argue या quarrel, quarrel का मतलब है, जगरा करना, बहस करना, argue का meaning भी वही है, market नहीं है, यहापे सिर्फ, बाता बाती, बहसा बहसी की बात है, ठीक है, he fell out with his parents and left home, वो अपने पिता जी के साथ argument कर बैठा, और अपना घर छोड दिया, तो fall off का मतल fall out का मतलब का होता है, fall out का मतलब होता है, quarrel करना, argue करना, या जगरा करना, ठीक है, fall out, मतलब, बाहर, एकदम, खतम, बहसा बहसी कर लेना, ठीक है न, तो बहसा बहसी करके, बहस करके, जगरा करके, और घर छोड दिया उसने, ठीक, fall out, राइट, तो अब हमने कौन-कौन से words सीखे, fall से, drop के हमने 3 phrasal verbs सीखे और fall के हमने ये सीखे, fall back on पहला, fall off और fall out तो 3 drop words से 3 phrasal verbs और 3 phrasal verbs fall से, ठीक है जी तो इन 6 words को देखे छोटा सा वीडियो मैंने जानबूच्च के बनाया है ताकि आप 6 words याद रख सके उनके sentences बना सके उन पे ध्यान दे सकें तो आप लोग इन सबको याद करिए या आपके जीवन में देखिए एक-एक नंबर SSC में बहुत इंपोर्टेंट होता है ठीक है न? एक-एक नंबर SSC में इंपोर्टेंट होता है और एक नंबर भी आपका कम है तो आप हजारों की संख्या में पीछे जा सकते है आपका जो रैंकिंग होगा वो एक-एक नंबर से ही बनता और बिगड़ता है तो आप इनका ध्यान रखे इनको याद करें sentences में use करें, questions में ढूने जो questions आप बनाते है sets बनाते हैं उनमें आप ढूने और फिर उनको use करें ठीक है, तो यहाँ पे हमारी class जो है, खतम होती है आप जुड़े रहिए English by Man, Sir और हम लोग इसी तरह से आपका vocab थोड़ा-थोड़ा करके, धीरे-धीरे करके और बहुत बढ़िया कर देंगे ठीक है, thank you very much have a nice evening, keep safe, keep healthy thank you